इस लेसन में हम सीखेंगे कि कैसे आप product feed बना सकते हो, राइट। सो इससे पहले कि हम ये सीखें कि आप product feed कैसे बना सकते हो, पहले हम समझते हैं कि product feed होता क्या है और product feed का यूज केस क्या है आपके लिए। सी, product feed का सबसे बड़ा यूज केस है Dynamic product ads रन करना, ठीक है। अभी Dynamic product ads काम कैसे करती हैं पहले आप ये समझो। उससे पहले तो आप ये समझो कि Dynamic product ads होती क्या है। फॉर एग्जाम्पल, आप सपोज करिए आपकी website पे 50 प्रोडक्ट है और आप क्या चाहते हो कि जैसे ही कोई आपका प्रोडक्ट देखे बट उसे खरीदे नहीं, तो ऑटोमेटिकली उस बंदे को वही प्रोडक्ट दिखने लग जाए, जिसे कि हम कहते हैं Dynamic product ads. अब ये काम अगर आपको नॉर्मल तरीके से करना है तो क्या कर सकते हो आप, आप हर प्रोडक्ट की एक सेपरेट एड बनाओ, राइट। बट अगर आपके website पे मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं तो ये काम करना आपके लिए बहुत मुश्किल होगा। तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, Dynamic product ads बना सकते हो। मतलब आप सिंपल अपनी product feed बनाओ, वो product feed आप फेसबुक में दो और उस product feed को यूज करके आप एड बनाओ, Dynamic product ad. और देन होगा क्या, जैसे ही कोई आपके website पे जाएगा, कोई प्रोडक्ट देखेगा बट खरीदेगा नहीं, तो उसे ऑटोमेटिकली वो प्रोडक्ट दोबारा दिखने लग जाएगा। इसे हम कहते हैं Dynamic product ad. तो Dynamic product ad का जो नंबर वन स्टेप है और जो सबसे जरूरी स्टेप है वो है आपके website की product feed बनाना, ठीक है। तो हम अब देखते हैं कि आप वर्डप्रेस website की product feed कैसे बना सकते हो। अगर आपकी website कस्टम कोडेड है, पीएचपी वगैरह पे बनी हुई है, वर्डप्रेस यूज नहीं कर रहे हो आप या शॉपिफाई यूज नहीं कर रहे हो आप, देन आपको अपने डेवलपर की हेल्प लेनी पड़ेगी product feed बनाने के लिए। अगर आप वर्डप्रेस में यूज कर रहे हो तो मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे आप कर सकते हो। अगर आप शॉपिफाई, शॉपिफाई यूज कर रहे हो तो अगेन शॉपिफाई का कोई भी प्लगइन लेके आप product feed जनरेट कर सकते हो, राइट। तो हम देखते हैं कि कैसे हम product feed जनरेट कर सकते हैं और देन कैसे हम उस product feed को फेसबुक के साथ मैप कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा आसान है। सो, देखो करना क्या है, सबसे पहले आपको जाना है अपने वर्डप्रेस पे, ठीक है, अपने वर्डप्रेस पे जाना है और आपको जाना है प्लगइन्स और देन आपको जाना है ऐड न्यू, ठीक है। वर्डप्रेस में जाओगे, प्लगइन्स, ऐड न्यू, और यहां पे आप लिखोगे product feed Facebook, product feed Facebook, right. और आपको थोड़ा नीचे आना है और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा product catalogue feed by pixel your site, ये दिख रहा है product catalogue feed by pixel your site. हम ये वाला प्लगइन यूज करेंगे, तो हमने इसे किया इंस्टॉल नाउ।
ठीक है, इंस्टॉल हो गया। अब हम इसे करते हैं एक्टिवेट। बहुत ही आसान सिस्टम प्रोसेस है, आप अभी देखोगे कैसे काम करता है पूरा। ये रहा प्रोडक्ट कैटलॉग, देखो आ गया। अब इस प्रोडक्ट कैटलॉग को क्लिक करो, ठीक है। अब देखो ऑप्शन आ रहा है ऐड न्यू फीड, तो ऐड न्यू फीड पे जाओ और फीड का लिख दो नाम, ठीक है, फीड का नाम लिख दो। क्या लिखोगे नाम, तो से मैं लिख देता हूं फेसबुक product feed, और फीड टाइप में by default Facebook product catalogue है तो आप उसको छोड़ दो। आईडी, ग्रुप आईडी आपको कुछ मैप करने की जरूरत नहीं है, आपको सिंपल क्या कर देना है, नीचे आना है और कर देना है आपको जनरेट फीड। सिंपल, कुछ नहीं करना, जस्ट कर देना है जनरेट फीड। क्लिक किया मैंने जनरेट फीड पे, अब ऑटोमेटिकली फीड क्रिएट हो जाएगी। ये होगी क्रिएट फीड, क्रिएट होगी फीड, ठीक है। अब ये रहा सीएसवी एक्सएमएल, तो मैं एक्सएमएल पे क्लिक करता हूं, या आप एक काम करो व्यू कर दो, ये रहा एक्सएमएल, राइट। मैंने क्या किया व्यू, और ये एक्सएमएल है, इसको कर लो कॉपी। एक्सएमएल को मैंने कर लिया कॉपी, व्यू किया मैंने और एक्सएमएल को मैंने कर लिया कॉपी। अब मैं आऊंगा वापस फेसबुक में, राइट। अब मैं कहां आऊंगा वापस फेसबुक में, और मैं यहां गया एड मैनेजर पे, और मैं यहां गया कैटलॉग मैनेजर पे। अब फेसबुक मुझसे पूछ रहा है भैया आप किस कैटेगरी का बिजनेस है जिसके लिए कैटलॉग बना रहे हो, तो आपके लिए जो भी रेलेवेंट कैटेगरी आप चूज कर सकते हो। मेरा ई कॉमर्स है तो हम ले लेते हैं ई कॉमर्स, और प्रोडक्ट्स इसमें है ही तो हम कर देते हैं नेक्स्ट। अब देखो फेसबुक दो ऑप्शन दे रहा है आपको कैटलॉग बनाने के लिए, पहला अपलोड प्रोडक्ट इन्फो और दूसरा कनेक्ट ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म, ठीक है। आप अपने एग्जिस्टिंग ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म को कनेक्ट कर सकते हो, या फिर आप क्या कर सकते हो, अपना product feed Facebook में अपलोड कर सकते हो डायरेक्टली, ठीक है। तो हम अपना product feed अपलोड कर देते हैं, और यहाँ पे क्या कह रहा है, ये पिक्सल सेलेक्टेड है ऑलरेडी, तो ये पिक्सल सेलेक्ट कर लेते हैं और product feed का नाम लिख दो, है ना। तो मैं लिख देता हूं 100 डेज कोर्स product feed, और मैं कर देता हूं क्रिएट। क्रिएट हो गया product feed. अब करते हैं view catalogue. Catalogue is almost ready. ये रहा जी मेरा कैटलॉग, राइट। अब आप देखो प्रोडक्ट्स में जाओ, यहाँ पे देखो कोई प्रोडक्ट नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अभी हमने कोई प्रोडक्ट ऐड नहीं किया है, राइट। तो मैं क्या करूंगा, ऐड प्रोडक्ट्स, अब देखो तीन ऑप्शन दे रहा है मेरे पास, ऐड मैनुअली कि मैं एक एक प्रोडक्ट को मैनुअली ऐड करूं, या मैं यूज करूं डेटा फीड, और तीसरा ऑप्शन क्या दे रहा है, मैं फेसबुक पिक्सल को कनेक्ट कर लूं, राइट। तो फेसबुक पिक्सल तो मुझे कनेक्ट करना ही है, पहले मैं क्या करूंगा, डेटा फीड के थ्रू प्रोडक्ट डालूंगा, राइट। अभी पहले मैं क्या कर देता हूं, फेसबुक पिक्सल को कनेक्ट कर देता हूं। तो यहां से मैंने फेसबुक पिक्सल को कर दिया कनेक्ट और कर देते हैं नेक्स्ट। अमाउंट इसको कर दो आईएनआर, आईएनआर कर दिया नेक्स्ट। अब पिक्सल से क्या होगा, मेरा डेटा सिंक हो जाएगा, ठीक है। पिक्सल से मेरा सारा डेटा सिंक हो जाएगा और मैं प्रोडक्ट वाइज डेटा यहाँ पे देख सकता हूँ, राइट। आप देख सकते हो अभी क्या आ रहा है, जीरो प्रोडक्ट्स अपडेटेड, अभी कोई भी प्रोडक्ट आया नहीं है। सो थोड़ा सा वेट करते हैं, इसको हम रिफ्रेश करते हैं। देखो अभी कोई प्रोडक्ट आया नहीं क्योंकि अभी इन्वेंट्री मेरी ऐड हो रही है। ओके, जैसे ही ये इन्वेंट्री ऐड हो जाएगी यहाँ पे मेरा product feed दिखने लग जाएगा, मुझे सारे प्रोडक्ट यहाँ पे दिखने लग जाएंगे। जो भी एरर होंगे वो भी मुझे यहाँ दिखेंगे और मैं उन एरर्स को क्या कर सकता हूं, करेक्ट कर सकता हूं, ठीक है जी। तो अभी हमने किया क्या है, सिंपल हमने अपने फेसबुक पिक्सल को अपने product feed के साथ कनेक्ट कर दिया है। अब इससे होगा क्या, सारा जो डेटा है मेरे पिक्सल के थ्रू प्रोडक्ट में, प्रोडक्ट का डेटा फेसबुक में आने लग जाएगा, ठीक है। सो एक बार ये पूरा अपडेट हो जाए फिर हम देख सकते हैं प्रोडक्ट अभी ऐड हो रही है इन्वेंट्री। अब देखो ये पिक्सल के साथ हमने एसोसिएट, एसोसिएट कर दिया, बट अभी भी आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोडक्ट अपडेट हो रहे हैं, अभी यहाँ पे आया नहीं है मेरे पास, राइट। तो मैं क्या कर सकता था, product feed को पिक्सल के साथ कनेक्ट करने के बजाय मैं एक और तरीके से product feed अपनी अपलोड कर सकता था। वो मैं क्या कर सकता था, एक सिंपल काम करता मैं, मैं जाता प्रोडक्ट डेटा सोर्सेस और देन मैं कर देता ऐड प्रोडक्ट और मैं कर देता ऐड न्यू प्रोडक्ट। अब मैं क्या कर देता, लास्ट टाइम मैंने क्या किया था, फेसबुक पिक्सल कनेक्ट किया था। अब मैं क्या कर देता हूं, यूज डेटा फीड, राइट। मैं क्या कर देता हूं, यूज डेटा फीड। तो मैंने किया यूज डेटा फीड और देन मैंने किया नेक्स्ट।
अब ये मुझसे कह रहा है कि कैसी डेटा फीड है, राइट। अगर मैं सीएसवी के थ्रू करना चाहता हूं तो वैसे भी कर, कर सकता हूं, बट मैं क्या करता हूं, मैंने तो डेटा फीड बनाया है अपना, है ना, यहां से बनाया था डेटा फीड, तो मैं वो डेटा फीड यूज कर लूंगा। और इस डेटा सोर्स का मैं नाम लिख देता हूं फेसबुक पिक्सल डेटा फीड, ठीक है। और करेंसी को मैं कर देता हूं आईएनआर। और ये दो ऑप्शन मेरे से पूछ रहा है कि क्या जैसे ही मैं डेटा फीड डालूं आगे के अपडेट ऑटोमेटिकली हो जाएं या फिर मैनुअली हो, तो मैं कर देता हूं ऑटोमेटिकली। और देन ये मेरे से पूछ रहा है डेटा फीड का यूआरएल, तो डेटा फीड का यूआरएल मैंने यहां से लिया था, व्यू कर देता हूं, ये मैं कॉपी करता हूं और इसको मैं कर देता हूं यहां पेस्ट, ठीक है। डेटा फीड का यूआरएल कॉपी कर दिया मैंने। अगर इस डेटा फीड को एक्सेस करने के लिए यूजर नेम पासवर्ड चाहिए हो तो मैं वो भी कर सकता हूं। देन मेरे से ये पूछ रहा है कि ये फाइल ऑटोमेटिकली कब अपडेट हो, आवरली हो, डेली हो, वीकली हो, तो मैं इसको आवरली अपडेट कर सक-, कर देता हूं और इसको मैं कर देता हूं स्टार्ट अपलोड, ठीक है। अपलोड हो रहा है, आप यहां देख सकते हो step 1 of 4 waiting to be validated. तो एक सेकेंड इसको हम पूरा अपडेट हो जाने देते हैं। अभी कुछ एरर दिखाएगा, हम उस एरर को हम देखेंगे कि वो एरर क्या है, राइट। देख रहे हो 12 प्रोडक्ट्स अपडेट हो गए। तो मैं पहले यहाँ पे प्रोडक्ट्स पे आता हूं, इसको मैं एक बार, अ, रिफ्रेश करता हूं। अब देखो ये रहे 12 प्रोडक्ट्स, ये मेरे वेबसाइट के सारे प्रोडक्ट यहाँ पे आ गए, ठीक है। अब ये आ रहा है डायग्नोस्टिक, तो देख लेते हैं प्रॉब्लम क्या आ रही है। प्रॉब्लम देखो क्या आ रही है कि मैंने कहीं भी प्रोडक्ट कैटेगरी नहीं ली, राइट, मैंने कहीं भी प्रोडक्ट कैटेगरी सेलेक्ट नहीं की, इसलिए मेरे को प्रॉब्लम आ रही है। प्रोडक्ट कैटेगरी नहीं ली मैंने, तो मैं क्या कर सकता था, पहली बात तो क्या प्रोडक्ट कैटेगरी लेना जरूरी है। फेसबुक डायनामिक एड्स के लिए प्रोडक्ट कैटेगरी जरूरी नहीं है। जब आप गूगल में डायनामिक एड्स रन करते हो तो प्रोडक्ट कैटेगरी लेना जरूरी है। बट अगर आप यहां भी प्रोडक्ट कैटेगरी लेना चाहते हो तो बहुत ही सिंपल काम है, वापस आना है और इसे करना है एडिट। एडिट करोगे और नीचे आओगे और देखो यहां पे आ रहा है प्रोडक्ट कैटेगरी, राइट, ये रहा प्रोडक्ट कैटेगरी और इससे मेन कैटेगरी सेलेक्ट कर लो। क्या है मेन कैटेगरी है हमारा अपैरल्स एंड एक्सेसरीज, ठीक है। सब कैटेगरी भी सेलेक्ट करनी है तो कर लो। क्या है मेरा क्लोथिंग, तो क्लोथिंग ले लो, दैट्स इट, और कुछ नहीं। और सब कैटेगरी लेना है तो और ले सकते हो, हम इतना रहने देते हैं और इसको कर देते हैं अपडेट द फीड, ठीक है, कर दी update feed. अब वापस आ जाओ और इसको रिफ्रेश कर लो।
ये कह रहा है इमेजेस बहुत ज्यादा स्मॉल है, राइट, तो वो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। तो हम आ जाते हैं वापस प्रोडक्ट्स में और अब दोबारा देख लेते हैं क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। अभी भी दिखा रहा है गूगल प्रोडक्ट कैटेगरी में प्रॉब्लम है, तो हम एक काम करते हैं, हम जाते हैं प्रोडक्ट डेटा सोर्सेस में और ये रहा मेरा, ये डेटा सोर्स था, इसको मैं करता हूं क्लिक और मैं जाता हूं सेटिंग्स में और जो मेरा फीड था ये था फीड मेरा, राइट, तो मैं इसको अपडेट कर देता हूं यहां से। अब मैं अपडेट करूंगा तो अब प्रॉब्लम सही हो जाएगी। क्यों सही हो जाएगी? क्योंकि मैंने यहाँ पे अब प्रोडक्ट कैटेगरी अपडेट कर दी है, ठीक है जी। तो अब ये प्रॉब्लम मेरी सॉल्व हो जाएगी, यहाँ पे प्रोडक्ट कैटेगरी मेरी अपडेट हो जाएगी, ठीक है। अब आ जाओ डायग्नोस्टिक पे और एक बार इसको रिफ्रेश कर दो, अब सॉल्व हो जाएगी प्रॉब्लम हमारी। देखो कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट, मतलब एकदम अब सही हो गया मामला। अब यहाँ पे मेरे आ गए सारे प्रोडक्ट्स जो भी मेरे पास प्रोडक्ट थे, राइट। तो हम अब ये भी चेक कर सकते हैं कि प्रोडक्ट वाइज कितनी सेल आ रही है, कितनी सेल नहीं आ रही, ठीक है। तो बड़े सिंपल तरीके से हमने काम किया। आप ये देख लो हमने किया क्या, हम अपनी website पे गए, देन हमने वहां से अपना क्या बनाया, डेटा फीड बनाया, product feed बनाया, हम फेसबुक पे आए और देन हमने फेसबुक में जाके नया कैटलॉग बनाया और अपने कैटलॉग को हमने क्या किया, उस डेटा फीड को यूज करके फेसबुक के अंदर कैटलॉग अपना सेटअप कर लिया, ठीक है। फिर हमारे पास एक प्रॉब्लम आ रही थी, हमारे पास प्रॉब्लम क्या आ रही थी कि हमारे पास गूगल की प्रोडक्ट कैटेगरी नहीं आ रही थी। गूगल की प्रोडक्ट कैटेगरी Facebook ads के लिए जरूरी नहीं होती, बट ये जरूरी होती है गूगल एड्स के लिए। लेकिन हमने ये, ये भी काम यहाँ पे हमने सही कर लिया, हमने अपना प्रोडक्ट कैटेगरी जाके अपडेट कर दिया और वो फेसबुक में भी अपडेट हो गया। अब एक हम काम और देख लेते हैं, इवेंट डेटा सोर्सेस में हम जाके देख लेते हैं कि क्या हमारा जो पिक्सल है वो एसोसिएटेड है कि नहीं। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे इसके साथ पिक्सल कनेक्टेड है, राइट, इसके साथ पिक्सल कनेक्टेड है। अब एक आप काम और कर सकते हो जो जाके चेक कर सकते हो, आप जाओ अपनी website पे, यहाँ मैं अपनी website पे आता हूं और मैं इस प्रोडक्ट को क्लिक करता हूं और मैं इसको क्लिक करता हूं। याद है आपको कल हमने यहाँ पे देखा था व्यू कंटेंट, तो यहाँ पे येलो सा बना रहा था जो लास्ट लेसन में हमने सीखा था। फिर मैंने आपको बताया था वो येलो सा बना क्यों आ रहा है, क्योंकि जो हमारे प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन है वो जा नहीं रही, right. Product wise information Facebook pixel के पास नहीं जा रही थी, इसलिए वो एरर आ रहा था। बट अब वो प्रॉब्लम नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमने कैटलॉग मैनेजर के साथ पिक्सल को एसोसिएट कर दिया है, तो अब कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे पास, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूं, अब मैं इसको यूज करके डायनामिक एड्स बना सकता हूं।
राइट, डायनामिक एड्स बना सकता हूं और अपनी कन्वर्जन मैं इंप्रूव कर सकता हूं। आप देख सकते हो डायग्नोस्टिक में कोई एरर नहीं आ रहा, एकदम सही है। और प्रोडक्ट आप देख सकते हो जितने थे मेरे पास वो सारे मेरे को यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है। So this is it from this video. अगर आपके पास ई कॉमर्स website है तो आई विल हाईली रिकमेंड कि आप जाके आज product feed बनाइए जैसे मैंने बनाया। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो, uh, you can, uh, share with me, आप मेरी टीम के साथ बता सकते हो आप कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है और, uh, आपके प्रॉब्लम्स सॉल्व की जाएंगे, ठीक है जी। Thank you so much. और product feed बनाना अगर आप ई कॉमर्स बिजनेस करते हो तो बहुत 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 ज्यादा आपके लिए जरूरी है, क्योंकि डायनामिक एड से बहुत ज्यादा अच्छा कन्वर्जन आता है, ठीक है। Thank you so much.